Welcome to my kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ किचन किंग मसाले की रेसिपी। इसे हम घर में पड़े मसालों से ही तैयार करेंगे, इसलिए मैं इस इस मसाले को बनाने के लिए मसालों का वज़न नहीं, इसे हम, मैं चम्मच से बताऊंगी। तो आइए हम किचन किंग मसाला बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए धनिया, जीरा, सौंफ, काली मिर्च, Kasuri methi, सूखे हुए पत्ते, Kala namak, आठ से दस लौंग, आठ से दस छोटी इलायची, दो इंच टुकड़ा दालचीनी, दो से तीन तेज़पत्ता बारीक तोड़ के, एक चम्मच शाहजीरा, चार लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च, आधा टुकड़ा जायफल, एक Chakri fool, दो बड़ी इलायची, जिस मोटी इलायची या जिसे हम काली इलायची बोलते हैं, और आधा फूल जायफल का। गर्म मसाले हम मसाले में खुशबू के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, इसे इसलिए इस मसाले को लेने के लिए आप एक मिक्स गर्म मसाला का पैकेट ले सकते हैं। अब मैं सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करूंगी और धनिए से को मैं रोस्ट करना शुरू करूंगी। सबसे पहले हम एक बड़े चम्मच को लेंगे मेजरिंग के लिए। सबसे पहले मैंने धनिया को मेजर किया है। एक बड़े चम्मच से मैं छः चम्मच धनिया कढ़ाई में डालकर एक मिनट तक भून लूँगी। धनिया सबसे भुनने में ज़्यादा टाइम लगता है और मोटा होता है, इसलिए मैं सबसे पहले धनिया को भून रही हूँ। सारे मसालों को हम एक साथ नहीं भूनें भुनेंगे। सारे मसाले एक साथ भुनने से क्या होगा कि छोटे दाने वाले मसाले ज़्यादा भुन जाएंगे और बड़े दाने वाले मसाले कच्चे रह जाएंगे, इसलिए मैं मसालों के दाने के अनुसार उसे भून रही हूँ। सबसे पहले धनिया भुनने में टाइम लगता है और धनिया में एक कच्चा टेस्ट होता है, इसलिए मैं सबसे पहले धनिया भून रही हूँ। अब मैं इसमें चार चम्मच जीरा डालूंगी। चम्मच हम एक ही रखेंगे जिससे सारे मसालों को हम नाप रहे हैं। छः चम्मच धनिया, एक मिनट भुनने के बाद चार चम्मच जीरा, तीन चम्मच सौंफ और दो चम्मच काली मिर्च हम डालकर मसालों को, सारे मसालों को लगभग दो मिनट तक स्लो फ्लेम पर भुनेंगे। मसाले को हम लगातार चलाते हुए भुनेंगे। ध्यान रखना है कि मसालों का कलर चेंज नहीं करना है, बस मसालों की खुशबू अच्छी तरह से आने लगे उस स्टेज तक हम इसे भुनेंगे। अभी मसालों को भूनते समय हम इसमें लाल मिर्च, तेज़पत्ता पहले डाल लेंगे, क्योंकि मिर्च थोड़ा सा करारे हो जाएंगे तो बारीक फाइन पेस्ट पाउडर बनेगा। अब हम सारे गर्म मसालों को कढ़ाई में डालकर थोड़ी देर तक भुनेंगे। गर्म मसाले मसालों की गर्मी से भी पक जाएंगे, लेकिन मैंने थोड़ी देर भुना है।
ताकि मसालों में मौजूद मॉइस्चर निकल जाए। कसूरी मेथी और काला नमक हम लास्ट में ऐड करेंगे। जब मसाले में से अच्छी खुशबू आने लगे, तब हम उसमें कसूरी मेथी के पत्तों को डाल देंगे और फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और मसालों को लगातार दो मिनट तक कढ़ाई में चलाते रहेंगे फ्लेम ऑफ़ करने के बाद। मसालों में से अच्छी खुशबू आने लगी है। अब हम फ्लेम ऑफ़ करने करेंगे। फ्लेम ऑफ़ करने से पहले हम इसमें कसूरी मेथी ऐड कर लेंगे। मसाले को हम कढ़ाई में ही ठंडा होने के लिए नहीं छोड़ेंगे। इससे क्या होगा, अगर हम कढ़ाई में छोड़ देंगे तो क्या होगा कि कढ़ाई की गर्मी से मसाले नीचे बर्न हो जाएँगे। तो कसूरी मेथी और काला नमक डालने के बाद हम मसाले को कढ़ाई में ही थोड़ी देर चलाएँगे और उसके बाद एक स्टील के थाली में फैलाकर पंखे में ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। मसाला पीसने से पहले हमें मसालों को अच्छी तरह से ठंडा कर लेना है। गर्म मसाले हमें नहीं पीसने हैं। गर्म मसाले पीसने से क्या होगा कि मसालों का तेल सेपरेट हो जाएगा, जिससे कि मसालों का फ्लेवर जल्द ख़त्म हो जाएगा। तो हम थाली में मसालों को फैला देंगे और उसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। सारे मसालों को एक साथ पीसने से क्या होगा कि बड़े दाने वाले मसाले अच्छी तरह से नहीं पीसेंगे। तो मसाला ठंडा होने के बाद हम बड़े दाने वाले मसाले जैसे कि लौंग, इलायची, जायफल जायफ, जायफल, तेज़पत्ता आदि को मिक्सर में डालकर एक से एक से दो मिनट के लिए हल्का दरदरा पीस लेंगे ताकि सारों, सारे मसालों की मोटाई लगभग एक जैसी हो जाए। मैंने मिक्सर में मिर्च और खड़े गरम मसालों को डालकर हल्का दरदरा पीस लिया है। अब हम उस, हमारे सारे मसाले दो बार में पीसेंगे। तो आधा मसाला को हम इसके साथ डालकर पहले पीस लेंगे। देखिए हमारे मसाला की मोटाई लगभग सारे मसालों के समान हो गई है। अब इसमें हम आधा मसाला डालकर पीस लेंगे। मसालों, मसाले को आप अपने पसंद के अनुसार काफ़ी बारीक या थोड़ा दरदरा पीसेंगे। मैं हल्का दरदरा रखती हूँ क्योंकि दरदरा मसाले मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो देखिए इस कंसिस्टेंसी की मैं पीस लूँ। अब मैं इस मसाले को निकाल लूँगी और बाकी बचे मसालों को पीस लूँगी। सारे मसाले पीसने के बाद मैं सारे मसालों को एक साथ मिक्सर में मिक्स करके अच्छी तरह से चला लूँगी ताकि सारे मसालों का फ्लेवर अच्छी तरह से मिल जाए। मैंने सारे मसालों को एक साथ मिलाकर एक से दो बार मिक्सर को चला लिया है ताकि सारे मसाले एक दूसरे से अच्छी तरह से मिल जाए, ताकि मसालों से अलग फ्लेवर ना आए, सारे मसालों का फ्लेवर एक सा रहे। अब हम इसे पीसने के बाद किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर स्टोर कर लेंगे। इस तरह से आप घर पर किचन किंग मसाला बनाएं। इसे आप हर तरह की सब्ज़ी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हो तो मेरे रेसिपीज़ को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर मेरे सारे वीडियोस को देखना चाहते हो तो नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर दें। धन्यवाद।